Good morning class fourth. तो बच्चों सब्जेक्ट है आपका English one, so please open your English one book. और इसमें आ, कुछ भी करवाने से पहले मैं आपको कुछ बोलना चाहती हूँ बच्चों कि आप सभी बच्चे अपनी अपनी सिलेबस की जो नोटबुक्स हैं वो स्कूल में सबमिट करवाएंगे ताकि सभी टीचर्स आपकी कॉपी को चेक कर सकें। अप्रैल से अभी तक आपकी कॉपीज़ चेक नहीं हो पाई हैं ड्यू टू कोविड, कोविड की वजह से, ठीक है। तो आपने क्या करना है, जल्दी से जल्दी आप लोगों ने अपनी कॉपी सबमिट करनी है। कुछ बच्चों ने कॉपी सबमिट कर दी है, तो आप लोग जिन्होंने नहीं की है वो भी जल्दी से अपनी कॉपी सबमिट करवाइए। और साथ ही आप अपने जो फर्स्ट यूनिट टेस्ट हमने आपका लिया था उसकी कॉपीज़ भी आपके पास हैं, तो वो भी सबमिट करवाइए। उनमें हमने मार्किंग करनी है, उनमें नंबर देने हैं, ठीक है। तो कॉपी सबमिट होने की वजह से आपको रिटर्न वर्क नहीं दिया जा रहा है, आपको बुक में ही कुछ काम करने के लिए दिया जा रहा है, रिवाइज़ करने के लिए। तो आप जो भी आपको दिया जाएगा उसको आपने करना है, ठीक है। तो देख लीजिए, इसमें मैं आपको करवा रही हूँ आवर नेशनल बर्ड, और इसमें ही मैं आपको कुछ एक्सरसाइज दे रही हूँ, देख लीजिए। इसमें मैं आपको करवा चुकी हूँ वोकेबलरी सेक्शन, ठीक है ना। तो अब आपने क्या करना है, आपको मैं दे रही हूँ इसमें, ये देखिए आपको मैं इसमें कुछ काम दे रही हूँ। Find a word from the text which is the opposite of. आपको बुक से कुछ फाइंड आउट करना है, जैसे कुछ वर्ड दिए हैं उनके अपोजिट आपने बुक में ढूंढने हैं और यहाँ लिखने हैं। जैसे कि फ्यू, फ्यू का अपोजिट आप लेसन में ढूंढेंगे और यहाँ लिखेंगे। स्मॉल, स्मॉल का अपोजिट जो है आपकी बुक में है, आप यहाँ लिखेंगे। डल, डल का अपोजिट ढूंढेंगे और यहाँ लिखेंगे। पुअर, अनपॉपुलर का अपोजिट, सैड का अपोजिट ढूंढेंगे, देखते हैं। फ्रंट, फ्रंट का अपोजिट ढूंढेंगे लिखेंगे। लॉन्ग का अपोजिट ढूंढेंगे लिखेंगे। फ्रेंड का अपोजिट ढूंढेंगे लिखेंगे। यूज़फुल का अपोजिट ढूंढेंगे और लिखेंगे, ठीक है। इसमें ही मैं आपको कुछ और काम दे रही हूँ बुक में करने के लिए, तो देखिए द पीकॉक, इसमें क्या है, से वेदर ट्रू और फॉल्स, सही और गलत। सही स्टेटमेंट के लिए टी लिखेंगे, गलत के लिए फॉल्स लिखेंगे एफ। तो आपका काम है, आपने करना है, अपनी बुक से ढूंढेंगे। मैं आपको लेसन पढ़ा चुकी हूँ और ये वाला जो सी पार्ट है ये आप अपने आप करेंगे, ओके। देखिए आज मैं आपको अपने आप से करने के लिए दे रही हूँ, अगर आपको नहीं मिलेगा तो मैं आपको इसे फिर से लिख के बताऊँगी। तो पहले कोशिश करेंगे कि आप ढूंढेंगे और लाइव क्लास के दिन आप मुझे ये शो करेंगे, ठीक है। तो देखिए फर्स्ट है The peacock is a small bird. जो पीकॉक है वो एक छोटी बर्ड है। सही या गलत? सही है तो टी लिखेंगे यहाँ बॉक्स में और गलत है तो एफ लिखेंगे। Second, the feathers of a peacock are very colourful. जो पीकॉक के फैदर्स होते हैं, पंख होते हैं, बहुत ज़्यादा रंगीन होते हैं। सही या गलत? टी लिखेंगे सही के लिए, गलत के लिए एफ। थर्ड है the peahen is more beautiful than a peacock. जो पीहन होता है, जो पीहन होती है वो मोर से ज़्यादा सुंदर होती है। सही है तो टी, गलत है तो F. Number four, the peacock can fly short distances. जो पीकॉक होता है वो बहुत कम दूरी तक ही क्या कर पाता है, उड़ पाता है। Number five, the peacock can lay eggs. जो पीकॉक होता है वो एग्स देता है। सही या गलत? सही है तो टी, गलत है तो एफ। सिक्स है the peacock has a shrill voice. जो पीकॉक होती, जो पीकॉक होता है उसकी वॉइस जो होती है वो श्रिल होती है। सही है तो टी लिखिए, गलत है तो एफ लिखिए। Number seven, peacock live in flocks in the wild. जो पीकॉक होते हैं वो लोग झुंड में रहते हैं, जंगलों में झुंड में रहते हैं। सही है तो टी, गलत है तो एफ, मतलब T for true, F for false. Number eight, a peacock, peacock can jump from one tree to another. जो पीकॉक होता है वो एक पेड़ से दूसरे पेड़ तक जंप कर सकता है, छलांग लगा सकता है। सही है तो टी लिखिए, गलत है तो एफ लिखिए। और ये काम आपने केवल अपनी बुक में ही करना है। बुक में आपने इस बॉक्स में टी और एफ लिखना है। तो पहला काम आपको दे रही हूँ कि आप अपने आप सर्च करेंगे, ठीक है, पढ़ेंगे लेसन को और इनका सही जो है आंसर वो ढूंढेंगे और जल्दी से आप अपनी कॉपी सबमिट करवाएंगे चेक करने के लिए, ठीक है। तो इसे ध्यान से ढूंढिए और करिए, ये आपका टास्क है।